छत्तीसगढ़ के कोरबा में असामाजिक तत्वों ने भगवान शिव के मंदिर में तोड़फोड़ की। आपको बता दें कि उन्होंने शिवलिंग पर स्थापित नाग को उखाड़कर फेंक दिया, तो वहीं हनुमान जी की मूर्ति पे लगी चांदी की आंखें निकाल ली और वहां रखी भगवत गीता और रामचरित मानस को भी जला दिया। यही नहीं, मंदिर परिसर में उल्टियां भी की गई। वहीं घटना के बाद हिंदू संगठनों में आक्रोश है। पुलिस ने इस मामले में संदिग्धों को हिरासत में ले लिया है। जानकारी के मुताबिक कोतवाली क्षेत्र में रामपुर आईआईटी के पास स्थित शिव मंदिर में तोड़फोड़ की गई। आपको बता दें कि ताला तोड़कर असामाजिक तत्व मंदिर में दाखिल हुए। उन्होंने मंदिर में स्थापित शिवलिंग के ऊपर लगे नाग को तोड़ दिया। वहीं पास में हनुमान जी की मूर्ति भी स्थापित थी, उसमें चांदी की आंखें लगी हुई थी, उसे भी असामाजिक तत्व उखाड़ कर ले गए। वहीं पास में भगवत गीता और रामचरित मानस के जले हुए टुकड़े भी मिले हैं। आपको बता दें कि मंदिर परिसर में शराब की बोतलें भी मिली हैं। तो वहीं असामाजिक तत्वों ने परिसर में कई जगह उल्टियां भी की है। जब सुबह लोग मंदिर पहुंचे तो यह घटना की जानकारी मिली। तो वहीं बीजेपी जिला अध्यक्ष सहित अन्य हिंदू संगठनों के लोग वहां पहुंच गए। सभी लोग आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग कर रहे हैं। तो वहीं पुलिस ने स्थिति को देखते हुए फॉरेंसिक टीम को भी बुलाया है। Bureau report, IPN।